आज हम दुनीय में medical infrastructure इस तरह से बना रहे हैं, जैसे कि हम सब उम्मीद कर रहे हैं कि किसी दिन हम सब गंभीर रूप से बीमार हो जाएंगे। जरूरी नहीं है कि ऐसा हो? आप नर्मदा जी के पास रहते हैं, जरूरी नहीं है कि ऐसा हो? और ऐसी कई न दिया हैं जरूरी नहीं है कि ऐसा हो अगर आपको पता हो कि तत्वों को कैसे संभालना है अगर सारे नहीं तो कम से कम पानी और हवा को अपने नियंतरण में लेना बहुत आसान है इन दो तत्वों तक पहुँच आसान है अगर आप इन दो को अच्छे से संभालते हैं और अपने खान-पान के बारे में थोड़े जागरूक रहते हैं तो आप कभी डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे एक समय था जब एक पूरे कजबे में सिर्फ एक डॉक्टर हुआ करता था और ये काफी था आज हर गली में पास डॉक्टर हैं और वो भी काफी नहीं है साफ दिखता है कि हम कैसे जी रहे हैं जब हम भूल जाते हैं कि हमें कैसे जीना है जब हम उसका आदर नहीं करते जो हमारा जीवन बनाता है ये धर्ती जिस पर हम चलते हैं हवा जिसे हम सास में लेते हैं, पानी जो हम पीते हैं, आकाश जो हमें थामे हुए है, जब हम इनका आदर नहीं करते, तो हमारे भीतर उनका भरताव बहुत अलग होता है। आज ये दर्शाने के लिए परियाप्त वैग्यानिक प्रमान है, कि पानी की जबरदस्त यादास्त होती है। अगर आप बस पानी को देखते हुए एक विजार पैदा करें, तो पानी के आणविक सनरचना बदल जाएगी। बस एक नजर, पानी के आणविक सनरचना बदल जाएगी। अगर आप उसे चूते हैं, तो ये बदल जाएगी। आप इसे कैसे चूते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए, यहाँ पानी को तांबे के बरतन में रखा गया है, और उपर एक फूल रखा है। क्योंकि ये भगवान है। और कौन भगवान है। अगर आप एक दिन पानी नहीं पीते, तो सिर्फ यही भगवान है, दूसरा कोई भगवान नहीं, ठैना। आप पानी के साथ कैसा बरताव करते हैं, वो याद बहुत लंबे समय तक रहती है। पानी के साथ हमारा बरताव हमारे सिस्टम में हर चीज के गुण को बदल देता है। इस विग्यान को हमने हमेशा से जाना हैं। लेकिन आज आधोनेक विज्ञान ने इस पर बहुत सारे प्रयोग किये हैं और वो कह रहे हैं कि पानी एक लिक्विट कम्प्यूटर है ये अपने अंदर जिस मातरा में यादाश्त और बुद्धी मत्ता रखता है ये एक लिक्विट कम्प्यूटर है या ये एक फ्लूइट चाहते हैं, अगर देवता शक्तिशाली हैं और पानी ने उन्हें स्पर्श किया है, तो उसमें इश्वर की स्मृती है, आप चाहेंगे कि वो आपके सिस्टम में प्रवेश करें, लेकिन इस तरह के पवित्र स्थान पर होना ही, अपने आप में एक वर्दान है, अगर कुछ तरीके हैं, जिनसे आप पानी में हो सकते हैं, अगर कोई ऐसा करता है, सारी क्रॉनिक यानि पुरानी बिमारियां चली जाएंगी, बिमारियां संक्रामक होती हैं या फिर क्रॉनिक होती हैं, संक्रामक रोग एक बाहरी हमला है, बाहरी जीवानू हमारे शरीर में घुसकर हम परिशान करते हैं इसके लिए आपको डॉक्टर चाहिए आपको लड़ाई करनी होगी आम तोर पर हम केमिकल बॉमों से उन पर हमला करते हैं लेकिन लोगों की 70 प्रतिशत से ज्यादा बिमारियां खुद की बनाई होती हैं हम खुद अपने शरीर के अंदर उनको पैदा करते इसके बुनियादी वज़ह है इन तत्वों के साथ हमारा बरताफ अपने भीतर और अपने आसपास इस तथाकते तादुनिक जीवन शैली में उन तत्वों के लिए जरा भी आदर नहीं हैं जो हमारे जीवन का निर्मांड करते हैं तत्वों के साथ बुरा बरताफ करके हम भीतर ये अच्छा बरताव करेंगे, ये नहीं करेंगे, यहां नर्मदा की किनारे, यही समय है कि हम इस संस्कृति को वापस लाएं, क्योंकि ये घूम कर वहीं आ गया है, अब आधुनिक विज्ञान भी कह रहा है, कि आप पानी के साथ जैसा बरताव करेंगे, वैसा ही बरत के तत्व आपके साथ सही योग करें, वरना कुछ भी काम नहीं करेगा, हमारे शरीर का 72 पतिशत हिस्सा पानी है, अपने भीतर इस मुख्य तत्व को हम कैसे आसानी से शुद्ध कर सकते हैं, एक आसान चीज है पानी के साथ आपका बरताव, कम से कम पीने वाले पानी के मुझे पता है कि आज कल हर कोई प्लास्टिक की बोतलों से पानी पी रहा है, अगर आप इसे धातू के बरतन में रखते हैं, खास कर तामबा या तामबे की मिश्र धातू, तो पानी की प्रकृती ही बदल जाएगी, और पारंपरिक रूप से मुझे पता नहीं कि उत्तर भ और एक छोटी सी आरती करते हैं, क्योंकि पानी में जबरतस्त यादाश्ट होती है, उन यादों के अनुसार ही वो बरताप करता है, ये सरल सी चीज हर कोई शुरू कर सकता है, और तमिल नाडू में हम लोगों को शुद्ध तामबे के बरतन इस्तिमाल करने के लिए जवान बनाता है, अगर आप इसके रासायनिक संगठन को देखें, तो वो नहीं बदलेगा, यही इसकी खासियत है, पानी के सिर्फ आनविक संरचना ही बदलेगी, आपने शायद इसका अनुभव किया होगा, क्या नर्मदा में कहीं पर ज़रना है, ज़रना है, मान लीजे कि पानी 20-25 फुट की उचाई से गिर रहा है, ज़रने के तुरंत बाद, अगर आप पानी को छूते हैं, तो आपको पानी रेश्मी लगेगा, क्या आपने देखा है, क्योंकि पानी अपने ही अंदर फूटता है, और उसके आन्विक संरचना बदल जाती है, इसलिए वो अ पाया गया है कि अगर आप वो मशीन इस्तेमाल करते हैं, तो केवल 10 प्रतिशत पानी से आप पौधों को अभी की तरह ही उगा सकते हैं, पानी की खपत कम हो जाएगी, 10 प्रतिशत पानी के साथ भी पौधे उतनी ही पैदावार देंगे, क्योंकि इम्प्लोट के अगया प इम्प्लोडिंग मशीने ला सकते हैं, इंग्लेंड में कुछ लोगों के पास उसका पेटिंट है, हम कुछ मशीने लाकर तमिल नाडू के किसानों को उसकी सेवा दे रहे हैं, ताकि वो इम्प्लोडेट पानी का प्रयोग करें, और खेत में उनका पानी का खर्च बहुत कम हो जाएगा, क्योंकि कब तक आप पानी को पंप करेंगे, इन दिनों बिजली भी मुफ्त नहीं है, तो किसानों को ये बहुत महंगा पड़ता है, अगर उसे कम पानी पंप करना पड़े, तो इससे बहुत फर्क पड़ेगा, रोज के इस्तिमाल के लिए बस एक तांबे का बरतन, हर दिन अगर आप इसके पास एक दिया जलाते हैं, एक फूल रखते हैं, तो पानी जिस तरह से आपके भीतर बरताफ करता है, वो बदल जाएगा, और पानी पीने से पहले बस एक पल के लिए कृतग्यता और आदर की भावना, क्योंकि यही वो सामगरी है, जिससे आप अपना जीवन बना रहे हैं, कोई अंजान भगवान नहीं, यही वो पदार्थ है, जो हर पल आपके जीवन को बना रहा है, आप इससे कैसा बरताफ करते हैं, यह बहुत महत्वपून है, अपनी भावना में, विचारों में, अगर आप पानी को, आपको कोई देवी द देवता सोचने की ज़रूरत नहीं है, आप बस हकीकत को समझिए, सचाई यह है कि पानी के बिना आप जिन्दा नहीं रह सकते, जो भी आपके जीवन का आधार है, आप उसके सामने जुकते हैं, है ना, तो यह पानी, यह भोजन, बस इनके प्रती आदर लाना, आप देखे कि जो मातरा में आप खाते हैं, वो भी घट जाएगी, और आपके अंदर इनका बरताफ भी बदल जाएगा, अगर आपको कोई इंफेक्शन नहीं होता है, और अगर आप इन तत्तों से ठीक से बरताफ करते हैं, तो शायद आप फिर कभी डॉक्टर का चहरा नहीं देखें जब तक कि आप खुद डॉक्टर ना हो,